दोस्तो वोमेंस IPL की धमाक के दा सुरुवा चार मार्च को हुई ही गया था और हमें पहला मैच मुंबई इंडियन्स और गुजराज जैन्स के बीच देखने को मिला था जहां मुंबई इंडियन्स ने सांदार जीत हासिल करी थी और वहीं 5 मार्च यानी कल रभीवार को हमें दूसरा मैच देखने को मिला जो रॉयल चैलेंजस बैंगलोर और दिल्ली कैपिटल्स की बीच खेला गया जिसमें दिल्ली ने सांदार 60 रनों से जीत हासिल करी दोस्तो कैसे दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने जीत हासिल करी आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो वीडियो करने तक जरूर देखें उससे पहले अगर आप माई चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को प्रसक्राइब जरूर करिएगा दोस्तो टेबलू बीयल का दूसरा मैच राल चैलिनस बैंगलोर और दिल्ली केपिटर्स के बीच खेला गया जहां आज सीबी की कप्तान इसमिती मान भानर ने टॉस जीत कर पहली गेन बाजी करने का फैसला किया दिल्ली की तरफ से पारी की सुरुआज से फाली वर्मा और मैग लेंडिनिंग ने करी और इतनी ताबर तोड करी की आज सीबी के पसीने निकाल दिये दोनों ने मिलका पावर पिले में दिल्ली का इस्पोस तावरं तक पहुचा दिया उसके बाद तो मानों इन दोनों ने गेर ही बदर लिये दोनों ने मिलका चौको और छको की बर्सा चालू कर दे देखते ही देखते से फाली बर्मन अपना अर्स तक पूरा कर लिया और दस ओबर में ही दिल्ली का स्पोर्स हो के पार कर दिया अपना अर्स तक पूरा किया उसके बाद दोनों ने अपने बैटिंग गेर को चेंज बढ़ाया और चौदा ओबर में ही दिल्ली का स्पोर्स डेर्ट्स हो के पार कर दिया लेकिन पंद्रह वे ओबर में हेथर नाइट ने दोनों को आउट कर दिया जहां मेग लैनिंग ने 72 रनों की पारी खेली और वहीं से फाली बर्मा ने 84 रनों की उसके बार मैदान पर मेरी जेंग कैप और जेमी मौर ओडिक्स आई दोनों ने आगते हिचोको और छको की परसाथ कर दी और दोनों ने मिलकर दिल्ली का स्पोर्स बीस ओबर में 223 रन तक पहुँचा दिया मेरी जेन कैप ने 49 रन और जेमी मर और डिक्स ने 25 रन की सांदार पारी खेली और बैंगलोर टीम को 224 रनों का लक्ष दिया जिसके बाद RCB की टीम बल्ले बाजी करने मैदान पर उतरी जहां RCB टीम के दोनों उपनर ने टीम को सांदार सुर्वा दिलानी चाही पर 41 के स्कोल पर ही सी फिर्टो की डिवाइन के रूप में RCB को पहला जटकर लग गया उसके बाद एलिस पेरी यह उसमिती मानधाना ने जिम्मिदारी सम्हानने की कोशिस की पर 56 के स्कोल पर RCB को इसमिती मानधाना के रूप में बाड़ा जटकर लगा इसमें दिमान धाना 35 बना कर आउट हो गई उसके बाद मानो RCB के विकेट गिरने की जड़ी लग गई जहां RCB ने 117 के स्पोल पर ही अपने 7 विकेट गवा दिये जहां तारा नौरिस ने तिल्ली की तरफ से सबसे ज़ादा 4 विकेट चटकाई RCB की टीम ने 20 वर में 8 विकेट फोकर 173 भी बना पाई और तिल्ली को साथ रनों से सांदार जीन हासिल हुई